तो आज मैं अपने पडले की डंके वर्क की चूड़े की डिज़ाइन बता रही हूँ। मैं जहाँ पर भी धोख लगने गई, सबने बहुत तारीफ़ की और पिक्चर्स भी लिए। तो मैंने सोचा सबके साथ ही शेयर करते हैं। तो ये जो वीडियो है पूरा देखना, क्योंकि आप आधा अधूरा देख के सिर्फ डिज़ाइन देख के चले जाओगे तो क्या गलतियाँ लोग कर देते हैं वो आप कभी भी सीख नहीं पाओगे। इस वीडियो से आपके पैसों की तो बचत होगी और ऊपर से आप गलत डिज़ाइन बनवाने से बच जाएंगे।
कुछ लोग क्या करते हैं, बूर या जो हाथी दांत का चूड़ा होता है उसके ऊपर सोने की पाती चढ़ाते हैं। तो सोने की पाती बूर और हाथी दांत के ऊपर नहीं चढ़ानी चाहिए, क्योंकि हम जब उसमें ये रिस्क रहता है कि कभी भी हाथी दांत या और बूर का जो चूड़ा होता है वो बड्डा हो सकता है, यानी ब्रेक हो सकता है। ये जो चूड़ा आप देख रहे हो इसको ना प्लास्टिक के ऊपर चढ़ाया है, प्लास्टिक की जो चूड़ियां ली है और फिर इसके ऊपर गोल्ड की प्लेटिंग करी है। तो इससे क्या होगा, ये चूड़ा जो है बड्डा नहीं होगा और इसको नॉर्मली डेली वेयर में भी पहन सकते हैं, तो ये खराब नहीं होता है। और दूसरी गलती लोग क्या करते हैं चूड़े में कि जो इसकी जो चीर होती है यानी इसको पतली कर देते हैं, पतली करते हैं तो ये जो डिजाइन होती है ये उभर के नहीं आ पाती है। ये जो आप चूड़ा देख रहे हो ये डंके के वर्क का चूड़ा है। मेरी जो रेड पोशाक है वो भी डंके के वर्क की है और चूड़ा भी सेम मैचिंग का बनवाया है मेरे ससुराल वालों ने। तो ये जो चूड़ा है पडले में चढ़ाया था और इसकी डिजाइन देखो ऐसे उभर के आ रही है, क्योंकि ये जो मोटा रखा है इसकी वजह से इसका जो सर्कल है एकदम अच्छे से दिख रहा है। और एक और आइडिया, अगर आप पडले में चढ़ा रहे हैं तो इस तरीके का एक और चूड़ा लेकर चांदी के ऊपर भी चढ़ा सकते हैं। चांदी का जब आप बनवाए तो उसमें रेड कलर की चूड़ियां ले प्लास्टिक की, तो बहुत अच्छा लगेगा पडले में। और ये जो है पांच चूड़ियों के ऊपर मेरा जो चूड़ा बनाया है, सोनल वो सेट करा हुआ दिखाना तो। तो ये देखो सेट करने के बाद कितना अच्छा लुक दे रहा है। तो मेरी जो कजिन की है वेडिंग है, उसके हल्दी फंक्शन पे मैं ये वाला चूड़ा पहन रही हूँ। तो इसमें गोल्डन यानी येलो का तो उभार आ रहा था, तो सोनल ने इसके बीच में रेड कलर की चूड़ियां सेट कर दी है और इतना ही शानदार ये चूड़ा लग रहा है।
चूड़े का कलर गोल्ड की प्लेटिंग के साथ अच्छे से उभर कर आ रहा है।